स्वागत है आपका career couch with Shubhankar के एक नए एपिसोड में। इस बार हम लोग एक ऐसी टॉपिक पे चर्चा करने वाले हैं जो आज के जो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, जो मेडिकल को लेके अपना career परस्यू करना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट विषय है। तो जी हाँ, आज हम लोग बात करने वाले हैं National Eligibility and Entrance Test, जो कि NEET के नाम पे मशहूर है। मैं बता देती हूँ, इस बार NEET के लिए रजिस्ट्रेशन पिछले साल से बीस प्रतिशत ज़्यादा हुई है और इस बार कुछ ज़्यादा ही जो है जो स्टूडेंट्स हैं वो एम बी बी एस की तैयारियां कर रहे हैं। तो ये जो NEET का जो एग्ज़ाम है, इसकी प्रिपरेशंस कैसे करनी होती है, कैसे फोकस, कैसे टाइम लगता है, इसके लिए किस तरीके की कंसंट्रेशन की ज़रूरत है, ये I think हमें एक स्टूडेंट ही बता पाएगा जो कि एक एम बी बी एस के लिए पढ़ाई उन्होंने कंप्लीट करी है और सबसे पहले उन्होंने दो हज़ार पंद्रह में C P M T exam जो कि टॉप किया था उन्होंने, स्टेट लेवल पे टॉप किया था और last year NEET P G में भी उन्होंने स्टेट में टॉप फाइव नंबर्स के अंदर उनके मार्क्स आए। तो आज स्टूडियो में हम लेके चलते हैं डॉक्टर शुभम के साथ और शुभांकर जी कुछ NEET के ऊपर ही उनसे चर्चा करने वाले हैं। तो देखते हैं क्या क्या विषय में चर्चा हो रहा है। चलते हैं career couch with Shubhankar से।
तो डॉक्टर शिवम, आपका स्वागत है Prime Tv के स्टूडियो में career couch with Shubhankar के इस कार्यक्रम पर। डॉक्टर साहब, NEET आपने NEET PG आपने टॉप किया all over state, all over U P. ये जो आपकी जो जर्नी है, अब तो आप PG कर रहे हैं, आप फ्रॉम राम मनोहर लोहिया, राइट? तो ये जर्नी आपकी कैसी रही? You did your M B B S and this thing, तो थोड़ा संक्षेप में बताएं, कहाँ से स्कूलिंग की, कब आपने NEET दिया, आपने फिर एमबीबीएस किया, किस साल आपने एमबीबीएस टॉप किया, थोड़ा छोटा सा इसका संक्षेप बताएं।
स्कूलिंग सर मैंने सी एम एस से करी थी, C M S L D A branch से, lucknow इटसेल्फ। उसके बाद फिर I qualified for NEET U G in two thousand fifteen, तो I joined K G M U. It was my dream college at that time. And फिर उसके बाद after five and half years I prepared in internship for my P G exam और मैंने फिर क्वालिफाई किया NEET P G and now I am doing radio diagnosis, M D radio diagnosis, and now I am a junior resident first year in Ram Manohar Lohia Institute of Medical Sciences, Lucknow.
Great.
आप इतने यंग हैं, आपको कोई देख के कह नहीं सकता कि आपने इंटरमीडिएट कब पास किया, और आप मुझे बता रहे हैं कि you are already doing your masters. So now the thing is doctor साहब कि uh, आपने अभी जैसे बताया कि आपने NEET आपने टॉप किया, आपका ड्रीम इंस्टीट्यूट, आपने के जी एम यू से आपने एम बी बी एस किया, लेकिन एक चीज़ जानना चाहता हूँ, आप एम्स के लिए भी क्वालिफाई हुए थे, so what made you choose K G M U over AIIMS?
Yes sir. Actually sir, K G M U has always been my dream. K G M U जैसे ही I qualified for K G M U, I completely <laughs> forgot about going into AIIMS. And I was also not getting main AIIMS, AIIMS Delhi.
Okay.
I was getting AIIMS Rishikesh at that time.
Okay okay.
So I thought, and after बहुत सारे सोच के बाद कि नहीं, K G M U ही चूज़ करना है। And then I also went to K G M U. I saw that college and I fell in love with that college.
right right doctor साहब, के जी एम यू से तो आपने किया, अब मुझे एक बात बताइए कि experience in K G M U, K G M U हमें जो पेशेंट के एंगल से दिखता है that is a very different world altogether, और उसके बारे में मैं इस पर चर्चा नहीं करूंगा क्योंकि ये career बेस्ड प्रोग्राम है।
Yes.
लेकिन career पॉइंट ऑफ व्यू से
Okay.
how do you actually choose a college? K G M U जैसे आपने चूज किया, क्यों के जी एम you choose किया? आपके पास तो ऑप्शंस बहुत सारे थे।
Yes sir, you are right sir.
ji,
Before choosing a college आपको देखना है कि फर्स्ट ऑफ ऑल एकेडमिक्स कैसी है वहाँ, पढ़ाई का कैसा है। कॉलेज चूज़ करते टाइम ये भी देखना है कि पेशेंट लोड कैसा है वहाँ पर। आपकी जो एक्चुअल लर्निंग है वो पेशेंट्स ही हैं, एक्चुअली पेशेंट्स ही आपको सिखाएंगे रादर देन बुक्स। तो वो कॉलेज चूज़ करने से पहले जानना है। के जी एम यू में रिसर्च वर्क बहुत अच्छा है, उस उसकी वजह से भी के जी एम you choose किया। Plus campus environment, everything, all round development के लिए के जी एम यू मुझे लगा कि बहुत ही अच्छा इंस्टीट्यूट है। प्लस पेशेंट लोड तो जैसा मैंने अभी बताया ही, बहुत ही अच्छा पेशेंट लोड है यहाँ पे और बहुत वाइड स्पेक्ट्रम है लोगों के जानने के लिए। एवरी डिजीज़, हर एक डिजीज़ यहाँ पर आपको दिख जाएगी। आप बुक्स में जो पढ़ोगे वो सारी डिजीज़ेज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगी के जी एम यू में। तो that's the reason sir.
लेकिन जब आप PG के मैटर में आते हैं, जब PG के लिए आपने अभी you again topped NEET, right? So फिर आपने फिर दोबारा, क्या ये सिर्फ because home town था, बस यही आपके पास एक कारण था कि हम नहीं यहीं पे मैंने के जी एम you Lucknow choose किया, अब आर एम एल से मैं कर रहा हूँ, सो ये पर्सपेक्टिव क्या था, आपका पर्सपेक्टिव क्या रहा है?
नहीं, बिल्कुल नहीं सर, सिर्फ यही पॉइंट नहीं था कि होम टाउन है।
बहुत ही अच्छा ये कॉलेज है। लोग एक्चुअली अपना होम टाउन छोड़ के, उन्हें होम टाउन में भी कॉलेजेस मिलते हैं बट उसको छोड़ के वो के जी एम यू आते हैं। तो ये बिल्कुल भी नहीं था कि बस होम टाउन है इस वजह से लिया। जैसा मैं मैंने बताया, एकेडमिक्स, ऑल राउंड डेवलपमेंट, सबके लिए ही के जी एम यू मुझे बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट लगा, इसलिए मैंने चूज़ किया था।
नहीं, आर एम एल की मैं बात कर रहा था एक्चुअली कि आर एम एल आपने PG के लिए किया, क्योंकि NEET PG आपने टॉप किया है, तो फिलहाल आर एम एल के।
ओके जी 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 सर, जी सर। R M L के लिए भी सर एग्जैक्टली बिल्कुल ऐसा नहीं था कि होम टाउन है इसलिए लिया। Radio diagnosis department R M L का काफ़ी टाइम से बहुत ही अच्छा डिपार्टमेंट रहा है। डायग्नोस्टिक्स वाले डिपार्टमेंट्स में बहुत अच्छा आर एम एल रहा है, अब क्लिनिकल में भी आ गया है बहुत अच्छे से। तो बिल्कुल भी ये रीज़न नहीं है सर कि होम टाउन है। बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है R M L learning wise, और हर मोडेलिटी है सर यहाँ पर।
ओके, तो डॉक्टर साहब जैसे आपने बताया कि नहीं कई पॉइंट्स होते हैं कि पेशेंट एक्सपोजर ये बहुत बड़ी चीज़ है, कितने पेशेंट आप फेस कर रहे हैं, क्योंकि वही एक्चुअली लर्निंग है।
बहुत
डॉक्टर साहब एक चीज़ मैं जानना चाहूँगा, सबसे पहले शुरुआत करते हैं NEET के प्रिपरेशन से, और ये बेसिकली इसलिए क्योंकि अभी सामने NEET के एग्जामिनेशन है, शायद सत्रह जुलाई को NEET का एग्जाम है बिल्कुल। तो बच्चे जो हैं इस समय हमारे जो दर्शक हैं वो ज़्यादातर स्टूडेंट्स हैं, तो उनको इस समय बड़ी चिंता है, और आपने सब एक शॉट में आपने NEET क्वालिफाई किया, फिर NEET PG में भी आपने एक, एक बार में टॉप किया, आपसे अच्छा कोई नहीं बता सकता। ये जो NEET है, नाम सुनते ही जो कपकपी छूटने लग जाती है लोगों की, तो इस वाकई क्या इसमें इतना ही ज़्यादा ये बहुत टेंशन वाला एग्ज़ाम है, बहुत ज़्यादा क्रूशियल हो जाता है, बोर्ड्स एग्ज़ाम से ज़्यादा मतलब आ, कुछ बहुत बड़ा अंतर आ जाता है इंटरमीडिएट के एग्ज़ाम से, क्या है ये NEET exam?
Definitely sir, board exams को कंसिडर करेंगे तो उससे तो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है इसमें। कंपटीशन इसमें हैवी है, कट थ्रोट कंपटीशन है अब तो। तो बोर्ड एग्ज़ाम से तो कंपेयर कर ही नहीं सकते एग्ज़ाम को, मतलब आपकी लाइफ का सबसे बड़ा एग्ज़ाम होगा ये।
बिल्कुल,
लेकिन इसके लिए प्रेशर नहीं है, आप कंसिस्टेंट हो, थ्रू आउट the year पढ़ रहे हो, एक प्लान से स्टिक कर रहे हो। बीच में एंग्जाइटी होगी, डिप्रेशन होगी, उससे तो घबराना नहीं है, वो सबके साथ ही होता है, वो सबके साथ होगा, वो बहुत ही कॉमन चीज़ है, सबके साथ होता है सर।
आपके साथ भी हुआ था? आपने टॉप किया है, मुझे तो लगा कि आपके लिए तो केक वॉक रहा होगा बिल्कुल।
नहीं सर, किसी के लिए केक वॉक नहीं है सर ये, किसी के लिए भी ये केक वॉक नहीं है सर ये बहुत ही बड़ा एग्ज़ाम है। बड़े से बड़े इंटेलिजेंट से लेके बिलो एवरेज स्टूडेंट के लिए भी ये केक वॉक नहीं है सर।
राइट राइट तो ये कहना कि कोई जो टॉपर है उसके लिए बहुत आसान रहा होगा ये रास्ता, ऐसा नहीं है।
बिल्कुल
हार्डवर्क सबको करना पड़ा है, एक व्यवस्थित रूप से आपको जो है मेहनत करनी पड़ती है। डॉक्टर साहब उसके आगे बढ़ते हैं, NEET आपने यूजी NEET दिया, फिर PG NEET किया, इन दोनों में अब आप थोड़ा सा बताएं, जब तक PG NEET पर आ पाए तब तक थोड़ा कॉन्फिडेंस बिल्टअप हो गया होगा, एमबीबीएस आप कर चुके थे तो उसका फायदा आपको उस एग्जाम्स में मिलता है, उसको फेस करने में दोनों लेवल्स में क्या अंतर रहता है?
सर दोनों लेवल्स दोनों लेवल एकदम डिफरेंट है सर, दोनों यूजी
मैं साइकोलॉजिकल बात कर रहा हूँ, नेचुरली एग्जाम्स में तो।
साइकोलॉजिकली दोनों चैलेंजिंग है सर, दोनों ही साइकोलॉजिकली बहुत डिमांडिंग है, बहुत चैलेंजिंग एग्जाम्स हैं, दोनों का कंपटीशन लेवल बहुत ज़्यादा है।
अच्छा,
यूजी में थोड़ा कंपटीशन मुझे लगा ज़्यादा है rather than PG, लेकिन बहुत ही चैलेंजिंग।
right right, लेकिन PG में सीट्स भी तो कम है बहुत।
PG में सीट्स कम है सर, डेफिनेटली PG
बिल्कुल, तो रेशियो कहीं ना कहीं वैसे ही हो जाता होगा, दो तीन परसेंट वाला ही।
जी हाँ, रेशियो वैसा ही है। प्लस एमबीबीएस में जो स्टूडेंट्स हैं, अब आप एमबीबीएस से कॉम्पीट कर रहे हो, पहले आप सबसे कॉम्पीट कर रहे हो, एकदम आप रॉ हो उस टाइम पर, लेकिन अब जो आपका कंपटीशन है वो ऑलरेडी प्रोफेशनल्स है, जो ऑलरेडी एमबीबीएस हैं, जो डॉक्टर्स हैं, तो वो भी उतना ही चैलेंजिंग है सर जितना यूजी लेवल का एग्जाम।
हाँ जी। तो सर एमबीबीएस करते करते भी, आप जब एमबीबीएस कर रहे थे तो एमबीबीएस के साथ साथ आपने NEET की भी तैयारी शुरू कर दी थी उस समय, कि आपने जस्ट जब एमबीबीएस का इंटर्न और ये करना तब आपने शुरू की? ये कैसा प्रोसेस रहा? मैं फिलहाल NEET PG की बात कर रहा हूँ।
ओके सर, तो सर मैंने एमबीबीएस के टाइम में कोई प्रिपरेशन नहीं करी थी। मैं बिल्कुल जैसा नॉर्मली हम फर्स्ट ईयर की स्टडीज़, प्रोफेशनल एग्ज़ाम के लिए पढ़ना, प्रैक्टिकल्स, ये सब किया। इंटर्नशिप में बेसिकली मैंने अपनी स्टार्ट करी थी पढ़ाई, पूरी इंटर्नशिप में ही करी है और उसी में ही जितना क्वालिफाई करा करा है सर।
ओके, अच्छा डॉक्टर शिवम, मैं एक और लाइन पर जा रहा हूँ। आपने जब तैयारी शुरू की, अब NEET यूजी की अगर मैं बात करूँ, जब उस समय आपने तैयारी शुरू की तो क्या आपने किसी ब्रांड के साथ आप गए? कोई ब्रांडेड कोचिंग्स आजकल बहुत चल रही, बड़ी बड़ी ब्रांड्स हैं, मैं नाम नहीं ले सकता ऑन नेशनल चैनल, उन ब्रांडेड कोचिंग्स का भाई बिजनेस पूरे भारत में फैला हुआ है, लाखों के तादाद में बच्चे उसमें पढ़ते हैं सब कुछ, तो क्या ये वाकई सक्सेस गारंटी करता है कोई एक ब्रांडेड कॉलेज या ब्रांडेड इंस्टीट्यूशन?
सर आपको कोई भी इंस्टीट्यूशन या ब्रांड सक्सेस गारंटी नहीं कर सकता है। सक्सेस पूरी आप पे है, पूरी आपकी मेहनत पे, हर आपके एफर्ट्स पे और आपकी कंसिस्टेंसी पे।
तो आपने कोई ब्रांडेड इंस्टीट्यूशन चूज किया था कि नहीं?
सर ऐसा कुछ ब्रांडेड इंस्टीट्यूशन तो नहीं है, मैं नेम भी नहीं कर सकता ना ऐसा कुछ सजेस्ट भी करूँगा। मैं चाहूँगा कि अपना हार्डवर्क और अपने एफर्ट से ही लोग करें, उसी वही बेटर है उनके लिए।
तो आपने सेल्फ स्टडी ज़्यादा की और आपने आ, बाकी कैसे करके आपको क्वेश्चंस और कुछ जो जो support चाहता है तो वो कहाँ से आपने उठाई?
Yes sir. Question banks question bank sir हर जगह पे हैं, हर जगह अवेलेबल हैं क्वेश्चन बैंक्स, आप ले भी सकते
वो तो हर कॉलेज, माफ करिएगा मैं बीच में टोक रहा हूँ, हर कोचिंग इंस्टीट्यूट के पास अपना क्वेश्चन बैंक है, सबने अपनी अपनी किताबें छाप रखी हैं।
हैं। जी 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 सर।
तो ये क्या कहा जा सकता है कि किसी की किताब अलग होती है, कोई बहुत अच्छा वो इन डेप्थ कर रहा है, कोई कुछ कम कर रहा है, कुछ ऐसा कुछ है कि ले दे के सब एक ही बराबर है?
मैं तो नहीं बिलीव करता सर इसमें कि कुछ डिफरेंट है। स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक्स तो हर जगह सेम है। यूजी के लिए एन सी ई आर टी ही है जो स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक है, तो उस पर ही फोकस, मैं तो सजेस्ट करूँगा कि उस पर ही फोकस हो।
बिल्कुल
और क्वेश्चन तो हर जगह मोर और लेस सेम ही है, आपको बस जितनी आप प्रैक्टिस कर सको उस पर है कि आप एक दूसरे आदमी से सीखो, तीसरे से सीखो, दोनों इवेंचुअली सीख ही जाते हैं।
जी, राइट राइट, बिल्कुल सही बात है। तो ये जो डिसीजन था कि आप NEET अपीयर करेंगे, तो ये क्या आपने हाई स्कूल के बाद से किया कि बहुत पहले से ये आपके दिमाग में था ही कि नहीं डॉक्टर बनना है?
नहीं सर, पहले से दिमाग में नहीं था, बहुत ही ये एकदम आप कह सकते हैं इम्पल्स में डिसीजन था कि नहीं डॉक्टर ही बनना है, तो वैसा ही कुछ था ये। और
नहीं, आपके फादर भी फार्मास्यूटिकल बिजनेस रन करते हैं, तो उसका भी तो कुछ इम्पैक्ट रहा होगा।
जी जी यस सर, यस सर, थोड़ा इम्पैक्ट था सर, आप कह सकते हैं कि मेडिकल की तरफ थोड़ा ओरिएंटेशन इस वजह से था, उनकी लाइफस्टाइल, उनका सेटिस्फैक्शन देख के था कि नहीं मेडिकल में ही जाना है।
जी जी।
बट टेंथ से नहीं डिसाइड किया था सर, इलेवेंथ में ही एक्चुअली मैंने डिसाइड किया कि नहीं अब यही करना है। और फिर आगे
तो ये किस चीज़ ने आपको अट्रैक्ट किया? मैं थोड़ा सा साइकोलॉजी इसके पीछे समझूं। बेसिकली ये था कि भाई डॉक्टर्स के पास बहुत पैसे होते हैं, बहुत पैसे मिलते हैं, जिस पैकेज में रखे जाते हैं, यहाँ पे कोई नोविस और किसी चीज़ में इतना पैकेज नहीं मिल पाता है, एम बी बी एस करेंगे बड़े पैकेज में जाएंगे। तो package was the main driving force या क्या था?
पैकेज मेन ड्राइविंग फोर्स तो नहीं हो सकता सर, क्योंकि इंजीनियरिंग में और ज़्यादा पैकेज है। आप लोग न्यूज़ पढ़ते होगे, इंजीनियरिंग के पैकेजेस डॉक्टर्स मैच कर ही नहीं सकते हैं, क्योंकि डॉक्टर्स का हाँ एक डिसेंट अर्निंग है, बट उतनी पैकेज नहीं है जो एक पैकेज हम देखते हैं वो ऐसा नहीं है। तो वो ड्राइविंग फोर्स किसी के लिए भी नहीं होनी चाहिए। अगर आप if you are after money तो वो आप डॉक्टर्स आपके लिए नहीं है, एम बी बी एस आपके लिए नहीं है।
डॉक्टरी आपके लिए नहीं है, या कहीं ना कहीं ये सर्विस से जुड़ा है दोस्तों। और यही बात हम लोग दिखाने की कोशिश करते हैं कि बेसिकली जब हम किसी से पूछते हैं, बच्चों से पूछा जाता है कि वाई मेडिसिन, तो दिमाग में एक ही बात रहती है, अरे डॉक्टर्स बनेंगे सर, विदेश जाएंगे, यहाँ जाएंगे, इधर घूमेंगे। अच्छा, विदेश से एक बात अच्छी याद आई, ज़्यादातर ये होता है कि जो लोग NEET में बहुत अच्छे स्कोर्स आ गए वो तो नेचुरली उनको देश में अच्छा मिल जाएगा, नहीं तो एक होड़ और भी लगी हुई है बाहर से एम बी बी एस करने की, जो लोग अब्रॉड से करने जा रहे हैं। इस वजह से यूक्रेन में जब अभी जब वॉर शुरू हुआ तो एक बहुत बड़ी तादाद वापस आई, और आज के दिन में उनका जो फ्यूचर है वो कहीं ना कहीं अधर में लटका हुआ है। तो अगर उस बात को हम हटा दें, युद्ध हटा दें, सब हटा दें, इतने दिनों तक तो युद्ध नहीं था यूक्रेन में, बहुत बच्चे जाके यूक्रेन में भी पढ़ रहे थे, बेलारूस में थे, यूरोप के कई कंट्रीज से जाके करते थे, विदेश में जाके एम बी बी एस करने का, क्या विदेश में एम बी बी एस वो तो आप भी चाहते तो आप भी कर सकते थे, और अपने देश में एम बी बी एस, क्या फर्क है दोनों में?
जी सर बिल्कुल। मुझे लगता है सर कि अगर आपको इंडिया में ही है, आप इंडिया में ही सेटल हो, तो पेशेंट बहुत ही डिफरेंट है इंडिया में आप कैसे आपके पास प्रेजेंट करेगा वो और विदेश में कैसा करेगा।
Okay, राइट,
अगर आप यूक्रेन रशिया से पढ़ के आ रहे हो तो वहाँ का जो क्लिनिकल सिनेरियो है, जो आपके पास इक्विपमेंट्स हैं, जो भी अवेलेबिलिटी चीज़ें हैं, वो इंडिया से बहुत डिफरेंट होगी। इंडिया में पॉपुलेशन और किस तरीके से लोग टर्मिनल डिजीज़ेस पे आते हैं सर इंडिया में, और वहाँ पर इतनी फैसिलिटीज़ हैं कि पहले ही वो ऑलरेडी ट्रीटेड हैं, उनके पास बहुत सारी चीज़ें हैं। तो
ये तो अच्छी बात हुई इसमें। फिर अ, तब तो मुझे लगता है कि फिर तो बाहर ज़्यादा करना चाहिए कि भाई वहाँ पे अगर ट्रीटमेंट की क्वालिटी अगर अच्छी है, अगर प्रैक्टिस की क्वालिटी अगर अच्छी है, यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है?
इंडिया नहीं हाँ जी,
एक्सपोजर बस ये कि पॉपुलेशन ज़्यादा है, पेशेंट ज़्यादा मिलेंगे आपको।
प्लस आपको डील करना भी यहाँ सीखेंगे सर आपकी इतनी ज़्यादा लिमिटेड आपके पास चीज़ें हैं, लिमिटेड सोर्सेज में आप इतनी वास्ट मेजोरिटी को डील कर पा रहे हो, वो लर्निंग आपको इंडिया में ही स्टडी करके आएगी सर।
ओके,
वो
और शायद डिजीजेज और शायद हेल्थ कंसर्न भी ज़्यादा ही है इंडिया में, तो उस वजह से मतलब मरीज ज़्यादा मिलते हैं, तो उसमें प्रैक्टिस अच्छी हो जाती है, डॉक्टर्स खुलते जाते हैं।
जी यहाँ इंडिया में ज़्यादा है।
चलिए, एक कारण ये समझता हूँ। एक और भी चीज़ है और वो है एक्सपेंस।
जी सर।
बड़ी ताज्जुब की बात है, विदेश में जाके एम बी बी एस करना is far more cheaper as compare to India. ये क्यों है?
सर क्योंकि सीट्स हमारे यहाँ लिमिटेड हैं, गवर्नमेंट सीट्स जो कि चीप हैं वो हमारे पास बहुत लिमिटेड सीट हैं।
okay,
उसके बाद आता है प्राइवेट, जो प्राइवेट सेंटर्स हैं वो इतने कॉस्टली हैं कि आप नहीं अफोर्ड कर सकते उसको, तो इसलिए लोग चाहते हैं कि वहाँ बाहर जाएं, क्योंकि बाहर एजुकेशन सिस्टम उनका थोड़ा चीप है। वो लोग चाहते हैं कि स्टूडेंट्स हमारे पास आएँ और हमारे यहाँ से स्टडीज़ करें। बट इंडिया में एक ड्रॉबैक ये है कि मतलब number of students and number of seats का रेशियो बहुत ही मतलब बिल्कुल हैफेजर्ड है, बिल्कुल ऐसा नहीं होना चाहिए जो कि जो कि ये सिनेरियो है इंडिया में।
नहीं होना चाहिए। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा। अ, बहुत खूबसूरती से आप अब तक अपनी बात को पूरा समझाते आए। एक बहुत अहम चीज़ मैं जानना चाहूँगा, ये जो बच्चे जो NEET की तैयारी करते हैं, जो सेलेक्ट हो गए वो तो भाई मेडिकल की पढ़ाई में आगे बढ़ गए, लेकिन उन बच्चों का क्या? हम बार बार जानते हैं, हमारे शो में हम लोग प्लान बी की बात करते हैं, क्या वाकई बच्चों को साल पर साल बर्बाद करना चाहिए NEET के पीछे, या उनको साल दो साल देखने के बाद they should decide something else, कुछ उससे जुड़ा हुआ लाइन चूज कर लें? आप किस चीज को प्रेफर करेंगे?
मैं अगर उनकी जगह पे होऊंगा सर तो मैं यही प्रेफर करूँगा कि एक साल और मैं ट्राई करूँ, लेकिन एक साल ट्राई करने के बाद मैं I will go for plan B.
हम्म
एक साल से ज़्यादा मैं उसके पीछे और नहीं टाइम वेस्ट करना चाहूँगा, जो कि मुझे पर्सनली एक साल के बाद प्रिपेयर करना लगेगा कि नहीं ये ठीक नहीं है मेरे लिए।
ओके, फाइनली डॉक्टर साहब, लास्ट प्रश्न आपसे एक सिंपल सा, NEET प्रिपेयर करने वाले बच्चों को आप क्या राय देंगे?
NEET prepare करने वाले बच्चों के लिए एक ही है सर कि कंसिस्टेंसी उनके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर वो at from the start of the exam preparation till the end end तक अगर वो कंसिस्टेंट हैं, डेली पढ़ रहे हैं और सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, डेली क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं, क्वेश्चन बैंक्स लगा रहे हैं, तो कुछ भी ऐसा नहीं है, कोई भी बहुत ही अनइवेंटफुल कुछ होगा जो उनके सिलेक्शन को रोकेगा, अदरवाइज उनको कोई भी नहीं रोक सकता सिलेक्ट होने से सर।
सेल्फ स्टडी। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर शिवम, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने इतनी खूबसूरती से अपनी बात को रखा, आपने हमारे बच्चों को बहुत खूबसूरती से गाइड किया। डॉक्टर साहब, कामना करता हूं कि आप एक बहुत अच्छे डॉक्टर बने, आपकी जो सेवाएं हैं वो देश के हर एक गरीब को प्राप्त हो सके, हर एक इंसान को प्राप्त हो सके और आप जैसे डॉक्टर्स और भी हमें मिल सकें।
Thank you.
Thank you for coming to.
तो दोस्तों, आशा करती हूँ आज का एपिसोड आपको पसंद आया। जो NEET preparations करने वाले जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए कुछ ना कुछ जानकारी ज़रूर मिली होगी आज के एपिसोड से। तो दोस्तों, इसी के साथ हम आपको ये भी बताना चाहते हैं कि इस शहर में, lucknow शहर में आ चुका है careercouchguru, जो कि NEET प्रिपरेशन के लिए स्टूडेंट्स को आ, मदद कर रहे हैं। तो जो भी NEET एस्पिरेंट स्टूडेंट्स हैं उनको कोई भी NEET के लिए जानकारी चाहिए तो नीचे दिए गए नंबर्स पे आप हमसे ज़रूर संपर्क कर सकते हैं। तो किसी इसी इंटरेस्टिंग एपिसोड के साथ अगले हफ्ते मिलते हैं only on careercouchwithshubhankar, every Sunday only on Prime T V nine o'clock. Thank you, take care.